गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? भाई काम काज के चक्कर में ना मैं ब्लॉग भी ढंग से नहीं बना पाई थी तो आज मैंने फुर्सत से क्योंकि आज मिस्त्री नहीं आए हैं हमारे, छुट्टी है उनकी तो दो तीन दिनों से जो भी थोड़ा थोड़ा सा शूट करके रखा हुआ था, ब्लॉग नहीं बनाया था तो वो सारा आज कंप्लीट आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आई होप कि आपको भी ब्लॉग अच्छा लगे। तो यहाँ पर मैं बना रही थी परांठे, पत्ता गोभी बची हुई थी थोड़ी सी तो वो मैंने इस तरह से ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर ली। साथ में ये अदरक ग्रेट किया और फिर इसमें नारियल ग्रेट किया। बच्चों को नारियल बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैंने सोचा मिक्स जैसा बना देती हूँ, क्योंकि ब्रेकफास्ट में हम थोड़ा शॉर्ट ही रखते हैं, फिर लंच हैवी बनता है, मिस्त्रियों के लिए भी बनता है, इसलिए फिर इकट्ठा ही फिर हमारा भी हो जाता है। तो यहाँ पर सारे मसाले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। देखिए थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, मिक्स मसाला, थोड़ी सी अजवाइन, काली मिर्च, ये सब चीज़ें फिर मैंने इसमें ऐड की और बस अब अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लूँगी तो परांठा, परांठे का मसाला तैयार हो जाएगा। भाई परांठे का क्या मतलब नाम ही परांठा है, जो मर्ज़ी उसके अंदर आप फिल कर दीजिए। बाहर से देसी घी का क्या बोलते हैं उसको, हम तो बोलते हैं पचैरा जैसा लगा दो <laughs> मतलब देसी घी लगा दीजिए बाहर से और फिर बन गया आपका परांठा। और जो भी चीज़ें आपने अंदर टेस्ट तो भाई उन्हीं का आना है। तो पत्ता गोभी का भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा हमारा कि इसके परांठे भी बहुत अच्छे बन गए। तो यहाँ पर मैंने पहले मसाला रेडी करके रख दिया साइड में और यहाँ पे आटा, एक्चुअली आटा मैंने पहले गूंथ के रख दिया था, उसके बाद मसाला तैयार कर रही थी। तो ये ना जो क्लिप था वो आगे पीछे हो गया, तो आटा में थोड़ी सी कमी मेरे को लग रही थी तो मैंने और इसमें ऐड करके बस अभी गर्मा गर्म परांठे बन रहे हैं। तो देसी घी को पहले मैंने रख दिया गर्म करने के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ पे हो गई है सर्दी, तो बस रजाइयाँ निकल चुकी हैं, गर्म कपड़े भी निकल गए हैं, जैसा आप देख ही रहे हो। अच्छा अभी मैंने शेयर ही नहीं किया था, बस मैंने भी स्वेटर्स पहनना स्टार्ट कर दिया है, बच्चों को स्वेटर पहनाना। तो बस ये गर्मा गर्म परांठे हमारे हो गए हैं रेडी। और इसके साथ अगर चाय मिल जाए, खासकर मेरे हाथ की बनी हुई, तो और चाहिए क्या। अच्छा वो इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जो भी मेरे हाथ की चाय पीता है ना, तो सब यही बोलते हैं बड़ी टेस्टी बनाती हूँ मैं चाय। तो देखिए कैसे कैसे बनाई। पहले तो मैंने चाय पत्ती एज यूजुअल, और यहाँ पे ये तुलसी ग्रीन टी है, ये भी मैंने इसमें ऐड कर दी। साथ ही थोड़ी सी डालूँगी मीठी सौंफ, मेरी बहुत फेवरेट है चाय में। और इसके साथ ही फिर थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ी सी मैं इसमें डाल रही हूँ काली मिर्च। जी हाँ, काली मिर्च मतलब गले को एकदम साफ़ कर देती है। तो अगर सर्दियों के मौसम में तो बड़ा सही रहता है, क्योंकि आपको पता ही है सर्दियों के मौसम में गला ख़राब होता रहता है। तो बस अच्छी तरह से पहले मैं इसको उबलने देती हूँ थोड़ा टाइम, उसके बाद फिर ऐड कर दिया दूध और इसे भी फिर अच्छे से उबलने दूँगी और बन गई चाय। तो मिस्त्रियों को भी दे के आऊँगी और हमारे लिए भी आप ऐसा मत समझना कि इतनी सारी चाय हम दो आदमी ही पियेंगे, तो मिस्त्रियों के लिए भी बनाई थी। और इसके बाद फिर ये देखिए यहाँ पर आप बोलते रहते थे ना कि मसाले के लिए आप लोग, आप मतलब लकड़ी वाला ये मसालदानी, हम लोग मसालदानी बोलते हैं इसको अपने लोकल में, तो वो यूज़ कीजिए। तो बस मैंने आपकी बात रख ली और <laughs> यही ऑर्डर किया था मीशो से।
ब्लॉग में शेयर कर चुकी थी पहले आपके साथ, पता नहीं आपने देखे होंगे या नहीं। तो फिर मैं बस इसमें मसाला फिल कर रही थी। तो बहुत बड़े बड़े इसके ये डिब्बे नहीं हैं छोटे छोटे से हैं तो मैंने दो दो में डाल दिया। मैं क्या ऐसे तो फिर ये एक ही दिन में, एक क्या मतलब दो दिन भी नहीं चलेंगे तो ख़त्म हो जाएगा। इसलिए फिर मैंने इसके दो दो डिब्बों में ये मसाले डाल दिए। बच्चे बहुत ज़्यादा शोर करते हैं मतलब पूरा दिन भर ना, ये तो चलो आजकल इनको रेत भी मिला हुआ है खेलने के लिए, नहीं तो पूरा दिन भर यहाँ से वहाँ मतलब कान खा जाते हैं। पता नहीं अभी स्कूल का, स्कूल मुझे नहीं लगता कि लगेंगे इनके। तो बस ये फील किया मैंने और उसके बाद लंच की तैयारी तो लंच के लिए ये राजमा डाले थे। आज ना मिक्स करके डाले हुए थे, जो दो वैरायटी के राजमा लेके आए थे ना हम लोग, पहाड़ी वाले, बस वही दोनों डाल दिए थे मिक्स करके। और मतलब सबके लिए है, मिस्त्रियों समेत ही है खाना तो मतलब ज़्यादा डाले हुए हैं। तो पहले तो मैं इसको ही डाल दूँगी बॉईल के लिए तो ये बॉईल होते रहेंगे। और यहाँ पर ये देखिए मेरे बच्चों के हाल, दिन के पता नहीं कितनी ये वर्दियाँ बदलते हैं, साथ ही साथ फिर इतनी बुरी हालत कर देते हैं ना अपनी भी कि भी क्या ही बताऊँ। हाँ जी हाँ जी क्या कर रहे हैं आप?
यार मैं गया था बाज़ार में ना मैंने क्या नाम ये जो टांकियाँ हैं ये शिफ्ट करानी है ऊपर तो प्लम्बर नहीं मिल रहे मुझे। तो वो भी अपने आप शिफ्ट नहीं कर सकते ना उसको खोलना रेंच वगैरह होता है उनको।
चलो मैं और आप खुद ही कर देते हैं शिफ्ट क्या है? रेंच तो है ना पर पानी नहीं भर रही नहीं हो।
अभी खाली करा रहा हूँ मैं।
टंकियाँ तित्ते और खरिया।
हाँ हाँ वही वो उठा के और खा करनी करना है।
हाँ।
परली मंजरा कुछ नहीं नीचे काली चढ़ाई कर सका है।
नंबर नहीं मिल रहा सोते नरा।
हैं? किया तो है बंदे को फ़ोन मैंने देखा पहले ओरली वाली कराई देनी एक आदमी ऊपर ना फिर मंजिला कुछ नहीं मंजिला सिंगल चनाई था उन्हीं से।
पानी वाला। हम्म।
फिर तो ओरली भर जाएँगी फिर इतने कर लेंगे दो ही।
चलो ठीक है। गुड मॉर्निंग एवरीवन तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ बोला कितना कितना। ये देखो ये मेरे होनहार बच्चे।
और आज हमारे माननीय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी सरका घाट आ रहे हैं।
हम्म तो आपने क्या स्वागत करने?
मैं गया था सुबह जब वो टेंट वगैरह लगा रहे थे तो, तो थोड़ा मैंने कैप्चर किया है तो भी आएँगे तो जाएँगे हम भी। अगर मौका मिला तो उनसे बात भी करेंगे।
आज आज सीएम के साथ मीटिंग है आज इनकी।
मीटिंग तो हो जाती है अंदर चले जाओ जानते तो हैं कि यहाँ भी बंदे हैं।
हाँ जी जी जानते हैं बंदे अभी।
हाँ ऐसा कुछ नहीं है।
ये आई एक और ये रेत से खेल के क्या मज़े गोवा के बीच बने हुए हैं इनके परे ना रेत में। और जो मिस्त्री हैं उनको मना करते हैं कि बस इसके बाद अब मत ले जाना नहीं तो बोला हमारे बीच खराब हो जाएँगे। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कितना कर हुआ कंप्लीट। आ जाओ आप भी।
नहीं मेरी टांगों में दर्द हो रही है मैं नहीं जाना
इनकी टांगों में दर्द हो जाती है ना बार बार और मेरी टांगें सॉलिड है भाई, मेरी टांगों में नहीं होती दर्द। तो सबसे पहले तो ये देखो, यहाँ पे मतलब जो सीढ़ियों के साथ ही जो टू रूम सेट वाला है, इस तरह से बना रहे हैं मतलब हम टू रूम सेट ना, ये वाला कमरा हो गया ना एक, फिर इसी के जो ये बच गया आगे वाला तो इसी में एडजस्ट करेंगे किचन हाँ बाथरूम वगैरह सब कुछ। तो वो यहीं पे एडजस्ट करेंगे। और ये ना इधर किनारे को जो चिमनी थी ना हमारी, वो नीचे से आ रही है, बस ये ऊपर चली जाएगी ऐसे ऊपर को। थोड़ा सा गड़बड़ यहाँ पे ये होगी ना कि अगर ये जो दरवाज़ा है ना, ये थोड़ा सा परे जैसे लगाया होता है ना एक्चुअली मैं उस वक्त थी नहीं जब इन्होंने दरवाज़ा रखा तो यहाँ पे ना बढ़िया जैसी मतलब अलमीरा आ जानी थी और बड़ा बढ़िया बनना था मतलब ये वाला सेट। बट मैं उस वक्त थी नहीं यहाँ पे और इन्होंने रख दिया इधर ही दरवाज़ा। चलो कोई ना, वैसे ये रूम अभी खुला बन जाएगा तो अलमीरा तो उस हिसाब से आगे को भी एडजस्ट हो सकती है। बट फिर भी कॉर्नर वाली ना ज़्यादा ठीक रहती है मतलब ज़्यादा स्पेस भी नहीं घेरती और फिर ये रहा इसका सेकंड वाला रूम सेकंड वाला रूम ये वाला बन गया। और यहाँ से ये देखिए फिर बाहर का नज़ारा, यहाँ से भी खिड़कियाँ ना हमने काफ़ी बड़ी बड़ी सी रखी ताकि आराम से लोग यहाँ के व्यू का आनंद ले सके।
मैं ना थोड़ा मैं बाजार से पोस्ट ऑफिस को फ़ोन किया था तो देख के आता हूँ वहाँ पर क्या है क्या नहीं है।
हाँ जी। पोस्ट ऑफिस अच्छा।
हाँ सेब वाला तेरे की तरह फ़ोन फ़ोन ही कल मिला तो था यहाँ पे बंदा।
हाँ हाँ हाँ।
जाइए आई गया
ठीक है। बाइक का जाना ना? हाँ देख लिया अगर नंबर मिला थी ना रहता।
हाँ
अगर मिलेंगे क्या बता आसे पासे।
हाँ।
तो ये वाला हो गया, फिर देखो मतलब कितना ब्यूटीफुल सा व्यू यहाँ से आराम से बंदा कोई भी बैठ के देख सकता है। बस फिर ये बंद हो गया, ये सारा मतलब रूम ये बन गया मतलब टू रूम सेट ना, अंदर से ही पूरा का पूरा क्लोज हो गया। और इधर को भी देखो खुला खुला सा है, यहाँ से भी मतलब खिड़कियों से, दरवाज़ों से बाहर के व्यू का आनंद लिया जा सकता है। बाकी फिर हमने इसीलिए मतलब मैंने ज़्यादा खिड़कियाँ रखी है ना, क्योंकि व्यू की वजह से, और टॉप है ना तो टॉप से तो देखने का मज़ा ही आ जाता है फिर आराम से। तो यहाँ पर भी खिड़की ही है, इधर किचन बनेगा ना तो किचन पे भी फिर मैंने उस तरह से विंडो रखवाई है थोड़ा ऊपर जैसी मतलब, ताकि सेल्फ के लिए भी जगह बच जाए और उस हिसाब से। फिर इसके बाद देखो आ जाते हैं इधर वाली साइड को ना, यहाँ पे बनेगा फिर टू रूम सेट ही अगेन। ये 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 अब ये पर मतलब सामने वाली साइड का जो व्यू है, फ्रंट नहीं, अब ये बैक वाला जो मैं नीचे से आपको दिखाती हूँ। तो इसमें ये देखो अभी यहाँ पर ये मतलब ये रूम बन गया ना, ये तो हो जाएगा यहाँ से क्लोज, तो ये एक रूम बन गया। ये हमने सेपरेट ही रखे दोनों कि भाई टू रूम सेट तो है बट सेपरेट सेपरेट रहेंगे दोनों कमरे। तो एक तो ये बन जाएगा और एक ये यहाँ पे ये ये वाला बन जाएगा। इसी के अंदर फिर अटैच हो जाएगा बाथरूम वगैरह, किचन वगैरह सब कुछ। फिर बचेगा वो जो पीछे आप देख रहे हो ना, वो जो लगा रखे हमने एंटीने जैसे, तो यहाँ पर बनेगा फिर सिंगल, और उसका भी सेम बाहर उस वाली साइड का व्यू आराम से देखते रहिए, कैप्चर कीजिए, साथ में व्यू का मतलब लुत्फ़ उठाइए। तो ये कुछ चारों तरफ को ना मतलब एकदम टॉप, और यहाँ पे आ करके ना मेरा तो दिल करता है कि हम ही इधर ही शिफ्ट हो जाए। <laughs> और मुझे ना बहुत बड़ा घर उतना पसंद नहीं है, मतलब मेरे को छोटा सा जैसे ये टू रूम सेट बनेगा ना तो ये सबसे बेस्ट रहेगा मेरे <laughs> मेरे अकॉर्डिंग। तो मैं ऐसे ही मजाक कर रही हूँ, बट क्या पता अभी, क्या पता अगर प्लान बनता है इस तरह से तो ऐसा भी कर सकते हैं। तो ऐसा ऐसा है, और बाकी जैसे जैसे फिर कंप्लीट होता जाएगा मैं आपके साथ भी शेयर करती रहूँगी।
और <clears throat> बस ये बीच में फिर ये यहाँ पे रेलिंग लगा करके गैलरी बन जाएगी। रेलिंग तो चारों तरफ़ ही लगेगी ना, क्योंकि स्पेस छोड़ा हुआ है हर जगह कोई, यहाँ को तो खैर उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन आगे वाला, फ्रंट वाला और बैक साइड वाला काफ़ी बड़ा स्पेस है। इवन बैक साइड वाला तो इतना है कि इस पर आप कुछ और अगर कंस्ट्रक्शन भी करना चाहें तो हो सकती है, लेकिन हम खुला खाला ही रख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें खुले से ब्रांडे ब्रांडे ना वो सब आदतें होती है तो उसी हिसाब से। तो ऐसा ऐसा है जी।
इसके अलावा अभी मैंने बाल धोने थे तो बाल धोने से पहले कुछ ना कुछ अप्लाई भी ज़रूर करती हूँ मैं बालों में, नहीं तो फिर बालों की झड़ने की समस्या हो जाती है। तो बस आज ये रेमेडी मैं तैयार कर रही थी, जिसे वंदना भारद्वाज चैनल पे मैं शेयर भी करूँगी, साथ ही साथ अपने बालों में मतलब लगा करके मुझे भी बेनिफिट मिलते रहते हैं। तो यहाँ से मैंने फिर ये अमरूद की पत्तियाँ ली, साथ ही मैंने यहाँ से कड़ी पत्ते लिए। कड़ी पत्ते कड़ी में भी आ जाएँगे काम और मेरी रेमेडी के लिए भी काम आने वाले हैं। तो इस तरह से फिर वो काम किया। अभी यहाँ पे मेरी कड़ी बन रही थी, साथ ही साथ राजमा का तड़का, मतलब पतिदेव भी साथ में यहाँ पे राजमा बना रहे थे। मतलब हम दोनों ही काम कर रहे होते हैं किचन में जब मुझे बनाना होता है, क्योंकि आजकल काम थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया है तो कई चीज़ें हैं, उस वजह से फिर यहाँ पर ये मेरी हेल्प करा देते हैं। तो तो जिसके हाथ में जो कड़छी आ जाती है ना, वो उसको पकड़ लेता है <laughs> कि ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि अगर ये राजमा बना रहे हैं तो मैं हाथ नहीं लगाऊँगी, तो ऐसा होता है। तो ये देखिए मतलब प्याज वगैरह भुन गए हैं, अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड कर दिया, सारे मसाले, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, मिक्स मसाला, नमक वगैरह सब ऐड कर दिया। और इसी के साथ ही फिर इसमें ये टमाटर ग्राइंड किए हुए, तो इसको भी ऐड करके अच्छी तरह से कुक होने देंगे। तो जैसे ही फिर ये टमाटर अच्छी तरह से कुक हो जाएँगे, फिर उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम लोग राजमा। ये ना काली मिर्च बहुत ज़्यादा डालते हैं मसाले में मसाले में नहीं सॉरी, किसी भी सब्ज़ी में या फिर दाल में। जब से वो मेरे को रिएक्शन वाली बात हुई थी ना, फिर उसके बाद तो हम बहुत काली मिर्च खाते हैं, चाय में भी काली मिर्च। <laughs> तो ये देखिए राजमा भी उबल गए थे। ये ना दो मैंने इसमें दो तीन आलू भी डाल दिए थे। इससे क्या होता है कि एक थिक जैसी ग्रेवी भी बन जाती है और साथ में आलू राजमा का टेस्ट भी काफ़ी अच्छा होता है, मतलब इसका कम्बिनेशन काफ़ी अच्छा रहता है। तो ये ये देखिए अभी आलू डाल दिए इसमें, तो थोड़ी सी जो इसकी ये ग्रेवी है ये भी थोड़ी सी थिक हो जाएगी। तो बस अभी ऐसे फिर ना कई बारी दालें मेरे को मैश करनी पड़ती हैं इसको गाढ़ा जैसा करने के लिए। तो बस अभी राजमा इसमें ऐड कर दिए और मैंने यहाँ पे साइड में कढ़ी बना दी थी, तो वो साइड में मतलब आपको दिखा रही हूँ, मैंने बना के रख दी है मतलब ये। और जब तक मतलब ये तड़का लगा रहे थे इसमें, तब तक फिर चावल डाले, थोड़ी सी चपातियाँ भी लगाई थी। तो ये सब काम, क्योंकि आजकल चार वाला बर्नर वाला है ना, तो थोड़ा मेरा जल्दी हो जाता है। और यहाँ पर राजमा का तड़का लगाने के बाद यहाँ पे फील हुआ इनको कि ये थोड़ा ज़्यादा बन जाएँगे और जो बर्तन है वो थोड़ा कम रह गया, मतलब छोटा रह गया। तो फिर इन्होंने ये दूसरी वाली डेग में इसको ट्रांसफ़र कर दिया और ये इसमें तड़का लगाया था तो थोड़ा सा इसमें मतलब राजमा डाल करके घुमा दिया ताकि तड़का जो है वेस्ट ना जाए। ये देखो फिर से एक कड़छी लेंगे और दोबारा से जो जो मसाला इसके साथ चिपका हुआ है वो सारा निकाल करके इसमें डाल दिया। तो यहाँ पर बन गए राजमा। और जब तक बस खाना बना तब तक फिर यहाँ से आ गया बुलावा की लकड़ियाँ, लकड़ियों के लिए ऑर्डर जो दे रखा था तो खिड़कियाँ, दरवाजे वो सब बन करके रेडी हो करके आ गए हैं। तो इन्होंने मेरे को कॉल किया कि भी आ कर के एक तो देख भी जा और साथ ही साथ फिर मिस्त्रियों को बोल दे भी थोड़ा सा उठाने के लिए, हेल्प कराने के लिए। तो यहाँ पर फिर ये देखिए ये आ गई गाड़ी। तो पहले मैंने ये मतलब देख के आई, फिर मिस्त्रियों को बोल के आऊँगी क्योंकि जो लकड़ियाँ हैं वो ऐसे तो हमने सोचा था कि हम दोनों ही उतार देंगे, पर हमारे बश की नहीं थी। <laughs> तो फिर मैं दोबारा आई और छत पे जा कर के इनको बोला मिस्त्रियों को, फिर वो सारे आ गए। तो फिर जा कर के ये हमने नीचे को उतारी। घर का काम मतलब लगता तो है ना कि भाई पैसे से ही हो जाएगा सब कुछ, <laughs> लेकिन ऐसा नहीं होता। पैसे के अलावा भी ना बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है, काम करने वाले नहीं मिलते। अब जैसे सीमेंट आता है, बजरा आता है, क्योंकि हमारा तो रोड से काफ़ी दूर है ये घर, सब कुछ ढुलाना ही पड़ता है औरों से ही। तो ढुलाने वाले लाने पड़ते हैं, फिर उनके साथ किच किच की इतने में ढुलेंगे, ऐसा नहीं है, कराना है कराओ, नहीं कराना है आपकी मर्ज़ी, <laughs> सीधी बोल देते हैं। यहाँ पर तो लोग भी ऐसे हैं ना कि धरती पर भी सामान को मतलब रखने नहीं देते। कई तो ऐसे भी हैं जिनका कोई लेन देन भी नहीं होता, वो भी ऐसे ही बीच में मतलब लग जाते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, यहाँ नहीं करो, वो नहीं करो। तो मतलब बहुत ज़्यादा किचकिच होती है। जबकि हमारा तो ऐसा नेचर है, जैसे काम देखिए अभी मतलब लकड़ी उतारी तो अभी के अभी इसका सारा का सारा क्लियर कर दिया। जैसे हो जाता है कई बारी लोग बोल देते हैं कि नहीं जैसे अभी हम चेक करेंगे कि लकड़ी वाकई सही है कि नहीं है, उसके बाद फिर पेमेंट करेंगे, हाफ अभी कर रहे हैं, हाफ बाद में करेंगे। लेकिन हम ऐसा बिल्कुल नहीं करते, हम उसी टाइम पे क्लियर कर देते हैं। जैसे भी किसी ने ढुला तो उसका उसी टाइम पे, या फिर कोई भी चीज़ मंगवाई, जैसे रेता मंगवाया, सीमेंट मंगवाया, तो उसी टाइम पे उसका पेमेंट वगैरह सब क्लियर कर देते हैं। तो ऐसी कई दिक्कत होती है जो कि मतलब फेस करनी पड़ती है। अभी हम कम काम करवा रहे हैं तब हमें पता चल रहा है टाइम टू टाइम कि कैसे कैसे लोगों का सामना करना पड़ता है, कैसे क्या कराना पड़ता है। जबकि हमारे तो नेचर भी ऐसे भी हेल्पिंग सा है। ये देखिए मतलब मैं भी, जबकि लेडीज़ के बस की बात नहीं होती कि इतना भारी भारी उठाए, लेकिन फिर भी जितना मुझसे पॉसिबल हो पाता है वो मैं भी करने की कोशिश कर देती हूँ।
इतनी छोटी सी इतनी छोटी सी लकड़ी नहीं चकी जाती इनसे।
इतनी ज़्यादा भारी है ये उल्लू।
हाँ। ये देख मम्मा कहाँ पहुँच गई है बीच में इसके बीच में। बीच में लग रखी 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 जल्दी रखी। मम्मा जल्दी हट एक और लकड़ी आ रही है। मर जाएगी तू। जल्दी रखी मम्मी।
तो ऐसा ऐसा काम चल रहा है और बिल्कुल भी फुर्सत नहीं मिलती। अब जा कर के मुझे नहाने की फ़ुर्सत मिली है। पहले वो लकड़ियाँ क्लियर करवा करके फिर इनको लंच करवाया मिस्त्रियों को भी, खुद भी बहुत भूख लगी थी। तो वो सारा कुछ करने के बाद फिर जा कर के अभी मैं नहा करके फ्री तो कहाँ भी फिर से पानी देने की बारी आ जाती है, फिर चाय वाय तो इस तरह का है। तो बस आज के ब्लॉग की कर रही हूँ यहीं पे एंड। नमस्कार।